तो स्वर्ग्यान हम कैसे सीख सकते हैं, इन 12 सोरों का अभ्यास हम कैसे कर सकते हैं, यह हम आज के इस लेशन में सीखने वाले हैं, वीडियो को कम्पलीट देखे, अगर आप इस लेशन को अच्छी तरह से समझ पाएंगे, स्वरों पर अपनी पकड कैसे बना सकते हैं, वो अच्छी तरह से सुनें, वो उसके बाद में इसके साथ में गुन गुनाएं, स्वरों पर अगला स्वर्ग, एक बार में नहीं लगता है, तो दूबारा उसे ट्राइ करें, रे, रे, सुद्रे और कोमल रे, इसको समझे, इसमें से किस प्रकार का साउंड आता है, इसमें से किस प्रकार का साउंड आता है, उसको सुने, उसको समझे, तब आप स्वर्ग्यान को समझ पाएंगे, हरें, हरें, हरें गाद, गाद, माद, माद, पाद, धाद, नी, नी, सा, सा, नी, नी, धाद, दाद, पाद, माद, गाद, गाद, इस प्रकार आपको इन 12 सवरों का अभ्यास करना है तो रेगुलरली आपको अभ्यास करना है और रेगुलरली ही अगर आप अभ्यास करते हैं तो ये आपको सवरों की समझ होती है सवरग्यान होता है और सवरग्यान के बाद में आप कोई भी गाना हो या भजन हो वह आप आसाने से निकाल पाते हैं तो दोस्तों आशा करता हूँ कि लिसन आपको समझ में आया होगा और अगर फिर भी आपके कोई सवाल है तो आप कमेंट जरूर करें और हमारे चैनल से जुड़ने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आने वाले जो वीडियो जब उनकी नोटिपकेशन आपको मिलती रहे मिलते हैं अगले वीडियो में तब